हेलो फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे daily use Hindi to English word meaning. So let's start this video. So आज का फर्स्ट वर्ड है सूजी। सूजी को इंग्लिश में सेमोलिना कहते हैं। सेमोलिना मीन्स सूजी। नेक्स्ट है मैदा। मैदा को इंग्लिश में रिफाइंड फ्लावर कहते हैं। रिफाइंड फ्लावर मीन्स मैदा। नेक्स्ट है बेसन। बेसन को इंग्लिश में ग्राम फ्लावर कहते हैं। ग्राम फ्लावर मीन्स बेसन। नेक्स्ट है पोहा। पोहे को इंग्लिश में फ्लैटन राइस कहते हैं। फ्लैटन राइस मीन्स पोहा। नेक्स्ट है साबूदाना। साबूदाना को इंग्लिश में सैगो कहते हैं। सैगो मीन्स साबूदाना। नेक्स्ट है सेवई या सेवैया को इंग्लिश में वर्मिसिली कहते हैं। वर्मिसिली मीन्स सेवैया। नेक्स्ट है जौ। जौ को इंग्लिश में बार्ले कहते हैं। बार्ले मीन्स जौ। नेक्स्ट है दलिया। दलिया को इंग्लिश में ब्रोकन वीट कहते हैं। ब्रोकन वीट मीन्स दलिया। नेक्स्ट है गेहूं का आटा। गेहूं के आटे को इंग्लिश में होल व्हीट फ्लावर कहते हैं। होल व्हीट फ्लावर। नेक्स्ट है कुट्टू का आटा। कुट्टू के आटे को इंग्लिश में बकव्हीट कहते हैं। बकव्हीट मीन्स कुट्टू का आटा। नेक्स्ट है काली मिर्च। काली मिर्च को इंग्लिश में ब्लैक पेपर कहते हैं। ब्लैक पेपर मीन्स काली मिर्च। नेक्स्ट है लौंग। लौंग को इंग्लिश में क्लोव कहते हैं। क्लोव मीन्स लौंग। नेक्स्ट है सौंफ। सौंफ को इंग्लिश में एनी सीड कहते हैं। एनी सीड मीन्स सौंफ। नेक्स्ट है जीरा। जीरा को इंग्लिश में क्यूमन सीड कहते हैं। क्यूमन सीड मीन्स जीरा। नेक्स्ट है दालचीनी। दालचीनी को इंग्लिश में सिनेमन कहते हैं। सिनेमन मीन्स दालचीनी। नेक्स्ट है मेथी दाना को इंग्लिश में फेनुग्रीक सीड कहते हैं। फेनुग्रीक सीड मीन्स मेथी दाना। नेक्स्ट है हींग। हींग को इंग्लिश में एसाफोटिडा कहते हैं। एसाफोटिडा मीन्स हींग। नेक्स्ट है राई या सरसों को इंग्लिश में मस्टर्ड सीड कहते हैं। मस्टर्ड सीड मीन्स राई या सरसों। नेक्स्ट है कलौंजी को इंग्लिश में नाइजेला सीड कहते हैं। नाइजेला सीड मीन्स कलौंजी। नेक्स्ट है अजवाइन को इंग्लिश में कैरम सीड कहते हैं। कैरम सीड मीन्स अजवाइन। नेक्स्ट है तेज पत्ता को इंग्लिश में बे लीफ कहते हैं। बे लीफ मीन्स तेज पत्ता। नेक्स्ट है घी को इंग्लिश में क्लैरिफाइड बटर कहते हैं। क्लैरिफाइड बटर। नेक्स्ट है खोया को इंग्लिश में कंडेंस्ड मिल्क कहते हैं। कंडेंस्ड मिल्क। नेक्स्ट वर्ड है ताज़ा। ताज़े को इंग्लिश में फ्रेश कहते हैं। फ्रेश मीन्स ताज़ा। नेक्स्ट है बासी। बासी खाने को इंग्लिश में स्टेल कहते हैं। स्टेल मीन्स बासी। नेक्स्ट है कड़वा। कड़वे को इंग्लिश में बिटर कहते हैं। बिटर मीन्स कड़वा। नेक्स्ट वर्ड है चटपटा। चटपटे को इंग्लिश में पीकेंट कहते हैं। पीकेंट मीन्स चटपटा। नेक्स्ट है तीखा। तीखे खाने को इंग्लिश में स्पाइसी कहते हैं। स्पाइसी मीन्स तीखा। नेक्स्ट है फीका। फीकी चाय या फीका को इंग्लिश में इंस्पिड कहते हैं। इंस्पिड, इंस्पिड मीन्स फीका। नेक्स्ट है खट्टा। खट्टा को इंग्लिश में सावर कहते हैं। सावर। नेक्स्ट वर्ड है मीठा। मीठा को इंग्लिश में स्वीट कहते हैं। स्वीट मीन्स मीठा। नेक्स्ट वर्ड है कुरकुरा। कुरकुरे को इंग्लिश में क्रिस्पी कहते हैं। क्रिस्पी मीन्स कुरकुरा। नेक्स्ट है साबुत मूंग दाल को इंग्लिश में मंग बीन्स कहते हैं या ग्रीन ग्राम, दोनों कह सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड है छिलके वाली मूंग दाल को इंग्लिश में स्प्लिट ग्रीन ग्राम कहते हैं। स्प्लिट ग्रीन ग्राम मीन्स छिलके वाली मूंग दाल। नेक्स्ट है सफ़ेद चना को इंग्लिश में वाइट चिक पीस कहते हैं। वाइट चिक पीस मीन्स सफ़ेद चना या काबुली चना। नेक्स्ट है राजमा को इंग्लिश में रेड किडनी बीन्स कहते हैं। Red kidney beans means rajma. Next word है साबुत उड़द की दाल को इंग्लिश में ब्लैक ग्राम कहते हैं। ब्लैक ग्राम मीन्स साबुत उड़द की दाल। नेक्स्ट वर्ड है छिलका उड़द दाल को इंग्लिश में स्प्लिट ब्लैक ग्राम कहते हैं। स्प्लिट ब्लैक ग्राम मीन्स छिलका उड़द दाल। नेक्स्ट है लोबिया को इंग्लिश में ब्लैक आइड बीन्स कहते हैं। ब्लैक आइड बीन्स मीन्स लोबिया। नेक्स्ट वर्ड है अरहर की दाल या तुअर की दाल को इंग्लिश में येलो स्प्लिट पीस कहते हैं। येलो स्प्लिट पीस। नेक्स्ट है कुल्थी की दाल को इंग्लिश में हॉर्स ग्राम कहते हैं। हॉर्स ग्राम मीन्स कुल्थी की दाल। नेक्स्ट है काला चना को इंग्लिश में ब्लैक चिक पीस कहते हैं। ब्लैक चिक पीस मीन्स काला चना। नेक्स्ट है साबुत मसूर की दाल को इंग्लिश में ब्राउन लेंटिल कहते हैं। ब्राउन लेंटिल मीन्स साबुत मसूर की दाल। नेक्स्ट है मलका की दाल या मसूर की दाल को इंग्लिश में रेड लेंटिल कहते हैं। रेड लेंटिल। तो दोस्तों ये आज के क्विज हैं सूजी, बेसन और काला चना, इनको इंग्लिश में क्या कहते हैं, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। दोस्तों इस चैनल पर आपको Common English Word meaning की नॉलेज मिलती है, जिससे आप अपनी डे टू डे लाइफ में यूज़ होने वाले इंग्लिश को आसानी से सीख सकते हैं और बोल सकते हैं। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा, वीडियो पसंद आया तो like share and subscribe जरूर कर लीजिए। Thanks for watching. मिलते हैं आपको अपनी नेक्स्ट IntrestingEnglish वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।